बहत्रीन और स्वादिश रेसिपीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्कार, वेलकम टू सास बहु रेसिपीज आज हम बना रहे हैं धाबा स्टाइल चिकन पालक करी आज हम चिकन के साथ पालक की भाजी को इंक्लूट करेंगे पालक की भाजी low in calories, very high in vitamins and minerals है ये एक highly nutritious leafy green है जो एक excellent source of vitamin A, vitamin K, vitamin C, magnesium, calcium, dietary fiber, rich in iron and omega 3 fatty acids ये हमारे हाट के लिए भी बहुत ही अच्छा है इसलिए हमें पालक की भाजी को अपने डायेट में इंक्लूट करना चाहिए इसके लिए हमें चाहिए आधा किलो चिकन, मैं लेक पीसिस ले रही हूँ, आप ओनलेस या पीसिस ले सकते हैं मीडियम साइज के दो प्याज मोटे कटे हुए 5-6 हरी मिर्च प्रेश क्रीम एक टेबल स्पून चलिए शुरू करते हैं हमारी रेसिपी सबसे पहले पालक को हम ब्लैंच करेंगे यानि उबलते पानी में एक मिनिट के लिए डालेंगे और तुरंट थंडे पानी में डालेंगे इससे पालक के पत्तों का हरा रंग बरकरार रहेगा पालक के भाजी को हमने थंडे पानी में डाला था अब हम इसको ब्लेंड करके इसकी फ्यूरी बना लेंगे अब हम चिकन को मेरीनेट करेंगे इसमें डालेंगे नीमू का रस अदर लेहसन की पेस्ट और नमक और इसको 15 मिनिट के लिए रख देंगे अब पैन में एक टेबल स्पून तेल में चिकन को मैं सौटे करूंगी इससे चिकन के जूसे सील हो जाएंगे चिकन के पीसेज अच्छी तरह सौटे हो गए हैं अब हम इनको निकाल लेंगे अब एक कराई में लेंगे हम तीन टेबल स्पून तेल और इसमें डालेंगे हमारी मोटी कटी हुई प्याज प्याज हमने मोटी इसलिए काती हैं क्यूंकि हमें टामाटर और प्याज की प्यूरी बनानी हैं अब हमें इसको लाइट ब्राउन होने तक पकाएंगे अब इसमें डालेंगे जीरा, शाह जीरा और प्यास को लाइट ब्राउन होने तक पकाएंगे प्यास अब लाइट ब्राउन हो चुकी है अब हम इसमें डालेंगे अद्रिक लहसन की पेस्ट और अच्छी तरह बुन लेंगे अद्रिक लहसन की पेस्ट का कच्छापन जाना चाहिए अब डालेंगे इसमें हरी मिर्च अब डालेंगे इसमें टामाटर अब इस मिक्सचर को हम ब्लेंड कर लेंगे अब इस प्यूरी को फिर से कराही में ले लेते हैं अब इसमें डालेंगे हल्दी धन्या पाउडर गरम मसाला पाउडर जीरा पाउडर और जाइफर और इलाइची का पाउडर इससे हमारे कारी का स्वाद बहुत बढ़ जाएगा अब डालेंगे नमक अब डालेंगे सौते की हुई चिकन और इस चिकन को गलने तक पकाएंगे बीच बीच में इस तरह हिलाते रहें ताकि चिकन जलना जाएगे चिकन या मतन को हमेशा इतना गलाना चाहिए कि गोश हड़ी से अलग होने लगे तब ही उस डिश का स्वाद आता है चिकन अच्छी तरह गल चुकी है अब हम इसमें डालेंगे दही पालक की प्यूरी और अच्छे तरह मिक्स करेंगे अब डालेंगे इसमें कसूरी मेथी और फ्रिश क्रीम से गार्निश करके सर्व करेंगे हमारी धाबा स्टाइल चिकन पालक करी तयार है इसे आप अपने मन पसंद रोटी, नान या राइस के साथ खाये आप हमारे चैनल को लाइचे लिए, शेर कीचे लिए और सुब्स्क्राइब कीचे लिए तवी, प्राइब करेंए झांप झाल झाल झाल